Chapter 3 class 7 science से एक टॉपिक है रेशम। रेशम या silk, silk वॉर्म जिसे कहते हैं, जिसे silk का निर्माण होता है और silk के जो कपड़े बनते हैं, जो science का जो फाइबर एंड फैब्रिक लेसन है, फाइबर टू फैब्रिक, जिसमें आपका सीप की बात हम करते हैं, जैसे ऊल की बात हमने की। तो अब दूसरी चीज़ आती है silk. Silk मतलब रेशम। रेशम के भी बहुत सारे कपड़े बनते हैं और वो बनता है किससे? सिल्क वॉर्म, रेशम का कीड़ा जिसे कहते हैं। Life history of silk moth, इसके बारे में हम पढ़ेंगे और किस तरह से निर्माण होता है, ये पार्ट में इसका अध्ययन होगा। तो रेशम का जो कीड़ा है एक टाइप का एनिमल फाइबर है, मिलता है उसे एनिमल फाइबर, मतलब जो फाइबर, जो रेशा जो है एनिमल से मिलता है, हम उसे एनिमल फाइबर बोलते हैं। और जो प्लांट से मिलता है उसे प्लांट फाइबर कहते हैं, जैसे आपने सिक्स्थ में देखा। तो silk fibre are also animal fibre. Silk worm spin the silk fibre. The rearing of silk worm for obtaining silk is called sericulture. Silk is use to make different kind of silk saris. आपने देखे होंगे बहुत सारे कपड़े जो है, जो रेशम के कपड़े होते हैं, उसमें से एक चीज़ है साड़ी। साड़ी भी आपने देखा होगा। तो जो रियरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म है, सिल्क वॉर्म को पालना, उसका पालन पोषण करना क्या कहलाता है उस विज्ञान का नाम? सेरीकल्चर। उसको बोलते हैं सेरीकल्चर। सेरीकल्चर का मतलब है सिल्क वॉर्म का रियरिंग, उसको पालन पोषण करना, क्या क्या बनाने के लिए? silk fibre बनाने के लिए। तो Life history की अगर हम बात करें तो silk की जो सिल्क वॉर्म की जो Life history है, मेल और फीमेल उसमें दोनों होते हैं और वो जो है यहाँ चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं। एक अडल्ट है, उससे जो मादा है, जो फीमेल है, वो एग देगी। एग से क्या बनेगा? लार्वा। लार्वा फिर बाद में ग्रो करके प्यूपा बनाएगा और ये प्यूपा के स्टेज में वो डिप्लॉय होके फिर बाद में मॉथ बनता है। जो प्यूपा वाला जो स्टेज है, इससे silk का वहाँ पर निर्माण होता है, silk का रेशा बनता है। ये आप चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं यहाँ पर। तो Life history या जीवन चक्र जिसे हम कहते हैं, the female silk moth lays egg और from which hatch larvae which are called caterpillars और सिल्क वॉर्म। अब वो अंडा देके उसको हैच करता है, उसको सेकता है, लार्वा उससे बनता है, जिसे कैटरपिलर भी कहते हैं।
They grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of its life history is called pupa. उसके बाद अगली स्टेज क्या है, प्यूपा है। It first weaves a net hold itself. पहले क्या करता है, एक प्रकार का नेट बनाता है वो। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं एक चित्र के माध्यम से, यह cocoon वाला पार्ट है, उधर से जो है उसने वीविंग कर दिया, बुन दिया है। तो फर्स्ट में बुनने का काम उसमें करता है जो प्यूपा वाली स्टेज होती है। Then it swings its head from side to side in the form of eight figure. उसके शरीर से एक प्रकार के क्या प्रोटीन निकलता है, जैसे कहते हैं ना, during these movement of head the caterpillar secrete fibre made of protein. एक प्रकार का प्रोटीन सेक्रेट करता है, वो निकालता है, which hardens exposure of air. जब हवा से वो मिलता है, एक्सपोज होता है हवा में, तो वो हार्ड होते जाता है, प्रोटीन हार्ड होते जाता है। और एट, जैसे एट लिखते हैं हम, एट की तरह अपने उसमें घूमता रहता है, वो स्विंग झूलता रहता है। तो इस तरह से वो निर्माण होता है उसका जो रेशा है, which hardens on the exposure of air. जैसे वो प्रोटीन जो है हवा के संपर्क में आता है तो हार्ड होते रहता है, हार्ड मतलब कठोर होते रहता है। Soon caterpillars completely covers itself by silk fibre and turn into pupa. उसके बाद वो इस तरह से पूरा कवर हो जाता है, जिसको हम कहते हैं प्यूपा कहते हैं। फिर एक फाइबर से पूरा ढक जाता है वो। This covering is known as cocoon. तो इस कवरिंग को फिर बाद में cocoon कहते हैं। Cocoon एक प्रकार का फाइबर का एक कवर है, रेशे का एक कवर है, रेशम का एक कवर है। Silk fibre are use to weaving silk clothes. क्यों फाइबर ये किस लिए इसका उत्पादन होता है, क्या बनता है इससे? कपड़े, बहुत सारे कपड़े बनते हैं। सिल्क यार्न या जो भी थ्रेड है, थ्रेड अगर हो गया तो थ्रेड से किसी भी प्रकार के कपड़े बन सकते हैं। Different type of silk produce by the different silk moth. इसमें भी कई वैरायटीज इसके होते हैं, उसमें अलग अलग प्रकार के जो सिल्क की वैरायटी है वो अलग अलग प्रकार के सिल्क वॉर्म से, रेशम के कीट से अलग अलग होते हैं। Most common silk moth is mulberry silk moth कहते हैं इसे, जो अधिकतर यूज होता है, अधिकतर मिलता है, तो मलबरी silk moth कहते हैं उसे। वो अक्सर उसका जो रेशा है, रेशम का रेशा, वो silk moth, mulberry silk moth कहते हैं, वो अक्सर यूज होता है। Sericulture is a very old occupation of India, जिसमें कहते हैं सेरीकल्चर मतलब उसका।
रेशम का निर्माण करने का जो विज्ञान है उसे कहते हैं सेरिकल्चर। बहुत पुराना विज्ञान है, आज से नहीं, बहुत पहले राजा महाराजाओं के ज़माने से इसका यूज होते आया है। तो आपने देखा इसमें एडल्ट था, एक एडल्ट मतलब जो वयस्क मेल फीमेल है, फीमेल अंडा देती है, अंडे से लार्वा कैटरपिलर होता है, कैटरपिलर से प्यूपा, फिर वही एडल्ट बन जाता है। इस तरह से इसकी लाइफ साइकिल होती है। इसको आप एक चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। ये ये उसी का एक चित्र और है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये प्यूपा वाला भाग बाद में cocoon बन जाता है। यही घेरा जो है उसका, उससे उसी घेरे से उसका सिल्क का फाइबर तैयार हो जाता है।